है तो इस फोले पहले लेक्चर में मैं प्रवाइबिलेटी के आपको ब्राइंड नीू कंसेट देने वालों ठीक है लेगिन प्रवाइबिलेटी पे लोग आपको बाद में समझ में आएगा जिसका बेसिक है प्रमूडेशन कॉम्बीनिशन वह आपको पहले सीख कर आना है आरे और पकड़ाबादा में तो probability combination के लिए आल्रेडी अराउंड 30 lectures की सीरीज वह मैंने अपलोड कर रखी उस पर आप पहले इत्मिनान से इससे सुनने के पहले इत्मिनान से probability combination के वो 30 lecture की सीरीज आप सुनकर आईए जब आप वो 29-30 lectures की पूरी सिरीज जब आप सुनकर आजाएंगे जब को ऐसा लगी कि हाँ अब मेंको प्रोडिशन कॉंबिनेशन सर के साथ पढ़के पूरा अच्छे से क्लियर हो गया उसके बाद प्रोडिटी का पहला लेक्चर रन करना नहीं तो यह प्रोडिटी का लेक्चर आपके लिए इतना आए करना बताऊंगा तो मैं इसमें प्रोडिटी के सीरीज में आपको सीधा एडवांस लेकर जाने वाला हूं एक बर आपको प्रोडिटी के डेफिनेशन एक बर समझा दूं बस जैसे आप डेफिनेशन समझ जोगे तुरण उसके एडवांस लेवल बजाएंगे क्यों सर तो मेरी सला क्या है यह वाला वीडियो आपके लिए तब बैनेशन होने वाला जब आपके प्रोडिटी हमारे एक्जाम में सबसे जादा आने वाला कंटेंट है सबसे जादा आने वाला आप किस भी एक्जाम के बारे में सोचो किसी MBA इंटरस एक्जाम के बारे में सोचो CAT, MAT, CMAT, ZIFT के बारे में सोचो आप Campus Placement, ELITMES के बारे में सोचो यह फिर आप gate exam के बारे में सोचो, bank exam के बारे में सोचो इन सारे एक्जाम्स में probability के questions for sure रहते हैं और इसके लाब ITGWE exam में भी इसके questions आपको मिलेंगे probability के बिना आज तक maths और aptitude का कोई भी exam प्लान नहीं किया गया है यह हमेशा आता है आपके paper में और probability आपको अच्छे सीखना है और आप यह वाली बाद स्कूल टाइम से जानते हो कि probability कितना परिशान करने वाला content है आप मेरे साथ इस वाली वीडियो लेक्चर की सीरीज में बने रहेगा मैं बहुत ही ground level से start करूँगा एकदम basic level से और आपको high level तक लेकर जाऊँगा इस वाले सीरीज में फिर बने रहेगा जैसे हमने PNC बहुत अच्छे से complete किया है वैसे ही मैं probability भी बहुत अच्छे से complete करूँगा आर यह बात पकड़ते हैं तो आज क्या करने वालो मैं इस वाले lecture में आज मैं आपके लिए type 1 के problems लेने वाला हूँ चीक है जो कि मैं इस वाले lecture series में discuss करने वाला हूँ तो आपने copy में type 1 लगा दीजिए और उसका question 1 आप अपनी copy में भी लिखेंगे मैं आपको एगवार question explain करता हूँ फिर solve करके भी बताऊँगा question आप लिखेंगे पहले question क्या कहता है यह सुन लेजे question कहता है a box contains six black and eight white balls what is the probability that the ball drawn is white अब मैंने बहुत ही basic question लिया हुआ है और यह मैंने question service लिया हुआ है तक कि मैं आपको प्राइकता बोलते हैं हिंदी में तो प्राइकता है कि मैं आपको आपको definition सिखा सको अब probability के जो definition होती है न वो जो हमको school time पे बताई जाती है वो आप पहले सुन लिजे हमको school time पे बता जाता है probability definition favorable spaces upon sample spaces अब यह definition एकदम सही है लेकिन इतनी applicable नहीं है तो इसलिए हम लोग यह definition अब से नहीं करेंगे हम लोग एक new definition करेंगे तो probability के definition होगी जो चाहिए बते में सब कुछ तो आज से हमारे लिए probability की प्राइक्ता की definition होगी जो चाहिए बते में सब कुछ आगे बहत पकड़ते हैं यह हमारे लिए probability की definition होने वाली है जो चाहिए बते में सब कुछ यह सिखाने के लिए मैंने question और one लिया हुआ है एक बार उसको लगाना सीखलो कैसे लगाते हैं देखो भई मुझे probability जाननी है मुझे probability जाननी है जब मेरे पास box में 6 black और 8 white balls given है और मुझे 1 ball निकाले के लिए कहा गया और वो 1 ball कैसी हो जानी चाहिए white हो जानी चाहिए मेरे पास box में कितनी balls given है 6 black 8 white तो total कितनी balls हो गई 14 8 और 6 होता है 14 तो मैंको 1 ball निकाले थी 14 balls हैं उसमें सबको 1 ball select करनी है तो PNC मेंने concept दिया था selection के लिए use करते हैं combination तो अब लिखो के 14 C1 that 14 C1 conveys कि हमने 14 में से 1 ball select कर लिए यहां तक बात आगे समझ में दूसरी बात यह यह बन गया सबकुछ 14 C1 यह हो गया सबकुछ यह सारे में से निकाला ना अब देखो question के हिसाब से हमें क्या चाहिए question के हिसाब से हमें जो हमने ball निकाला है वो कैसी हो जानी चाहिए white हो जानी चाहिए question के हिसाब से हमने जो ball निकाला है वो white हो जानी चाहिए white ball कितनी है 8 उसमें से एक ball जाओ select करोगे तो आप लिखोगे 8c1 तो यह हो जाएगा 8 upon 14 इसको solve करूँआ तो हो जाएगा 4 upon 7 4 upon 7 इसका right answer होने वाला है देख लो इत्मिनान से पदा चला जो चाहिए बटा सब कुछ कैसे लगा जाता है आइडिया मिल गया इसे इत्मिनान से लिख लीजिए हम लोग discuss करने वाले हैं question number 2 पर चलिए question number 2 सुनते question number 2 कहता है a box contains question number 2 अभी आप copy में लिखेंगे question number 2 कहता है a box contains 4 white, 5 red, 6 blue balls 3 balls are drawn from the box at random the probability that all of them are red एक बोड़ा question समझाते हैं सुन लेजे एक box में 4 white, 5 red और 6 blue balls है आपको उसमें से 3 balls निकालनी है इस बात की probability क्या होगी कि जो आप ball निकालोगे वो कौन सी हो जाए 3 की 3 रेड हो जाए यह है वो question ठीक है? चलिए इत्मिनान से इसका अप्रोच देखते है probability आपको जानना है probability क्या होता है जो चाहिए बटा सब कुछ ठीक है? मुझे क्या चाहिए? पहले समझो सब कुछ क्या हो था? सबसे पहले सब कुछ ही define क्या करो 6 और 4 10 10 प्लस 5 15 टोटल हमारे पास 15 बॉल्स है इन 3 उको जोड़ा है 15 आ रहा है टोटल मैं 15 बॉल्स है और मुझे क्या करना है? 3 बॉल्स सेलेक्ट करना है टोटल 15 बॉल्स से 3 बॉल्स सेलेक्ट करना है तो उसके लिए मैंने लिखा 15C3 15C3 conveys कि मैंने पूरे बॉक्स में 15 बॉल्स थी और उसमें से 3 बॉल्स को सेलेक्ट किया हुआ यह बन गया सब कुछ अब मुझे क्या चाहिए जो मैं 3 बॉल्स निकाल रहा हम वो रैड हो जाए रैड कप होगी? जब रैड में से सेलेक्ट करोगे तो यह रैड कितनी है आप कास 5 तो यह पर हो जाएगा 5C3 ठीक है? जैसे ही आप इसको सॉल्फ करोगे तो हो जाएगा 5 इंटो 4 इंटो 3 15 इंटो 14 इंटो 13 इसको थोड़ा कैंसल आउट कर देता हूँ हाला कि मुझे इतना करना नहीं चाहिए इस वीडियो पर फिर भी स्टिल I am doing तो यह हो जाएगा 2 upon 91 2 upon 91 इसका यह राइट आंसर है आप इतना से देख लीजेगा पता चला? कैसे अपलाए होता है जो चाहिए बटा सब कुछ यह हो गया question number 2 भी finish Now we are going for question number 3 Question number 3 सुनते है Question number 3 में कहता है A bag contains 6 white and 4 red balls 3 balls are drawn at random Question आप copy में लिखेंगे न What is the probability that 1 ball is red and other ball is white चीक है बटाइ वो कह रहा है question में कि अपने पास 6 white और 4 red balls है हम लोग को 3 balls select करनी है box में 6 white और 4 red balls है हमको 3 balls select करनी है और इस तरह से select हो कि 1 red मिले और बच्ची हुई 2 white मिले Question है समझ में 6 white और 4 red balls है आपको 3 ball निकाल लिए इस तरीके से निकालना कि आपको 1 red मिले और बच्ची हुई 2 white मिले कैसे निकालेगे सर अप ज़रा इत्मिनान से सीख लो Probability क्या होता है भई Probability होता है जो चाहिए बटा सब कुछ सब कुछ के बनेगा 6 और 4 हो गई 10 ball 3 select करने तो लिखा मैंने 10 C 3 इसे सीख गए अपन अब मुझे कहा चाहिए 1 red हो जाए 4 red कितनी है 4 1 red हो जाए तो उसके लो हो गया 4 C 1 2 white हो जाए 6 तो यह हो गया 6 C 2 आई समझ में Comfortable है अपने से तो अब आप इसको solve करोगे तो आपको right answer मिल जाएगा expression आप देख लो मेरा ख्याल इसको आपको solve करना आ जाता होगा PNC की basic वाली class में शुरू के कुछ lectures में solve करना सिखाया हूँ वहाँ जाके दिखिएगा इसको अगर solve करना आए तो answer में comment section में लिखूँगा आप वहाँ से अपना answer टैली कर लीजेगा इसका calculation वाला form नहीं कर रहो lengthy हो जाएगा फाल्तू वह आप कीजेगा चलिए तो यह आपको comment section मिल जाए ऐसा calculated form आप expression देख लो कैसे बनाया मैंने एक रड़ दो वाइट टोटल तीन चलिए यह हो गया question number 3 we solve now we are going for question number 4 question number 4 कहता है a bag contains 2 red 3 green and 2 blue balls 2 balls are drawn at random what is the probability that none of the ball is blue बोल रहा है कि एक bag में 2 red 3 green और 2 blue balls है आपको 2 balls निकालनी है और इस बात के probability क्या होगी कि एक भी blue नहीं होनी चाहिए चलिए भई मैं करके बदाता हूँ आप सीखो probability क्या होता है भई probability होता है जो चाहिए बटा सब कुछ सब कुछ क्या बनेगा 2 और 2 4 और 3 हो गया 7 टोटल 7 balls है जिसमें आपको 2 balls select करना था इसलिए मैंने लिखा 7 C 2 चीक है अब मुझे क्या चाहिए मुझे इस तरह से selection लेकर आना है कि एक भी ball blue नहीं हो अब आपको blue नहीं चाहिए तो क्या कीजिए blue को cancel कर दिजिए तो क्या बचेगा 2 red बचेगी और 3 green बचेगी तो आप जब भी 2 red और 3 green में से ball को select करोगे वो कभी blue नहीं रहेगी तो 2 और 3 कितना हो गया 5 5 में से 2 निकाल दिया इसको solve करता हो जाएगा 5 into 4 upon 7 into 6 थोड़ा सा cutting कर देता हो आपके लिए तो हो जाएगा 2 times पे हो जाएगा 3 times पे तो हो जाएगा 10 upon 21 10 upon 21 इस question का right answer है accepted ठीक चलिए question 5 सुनते है question 5 कहता है a box contains 6 green, 4 yellow and 3 white balls 6 green, 4 yellow and 3 white balls 3 balls are drawn at random what is the probability that they are not of same color कह रहा है कि एक bag में question समझा देता हूँ एक bag में 6 green, 4 yellow and 3 white balls है हमको 3 balls निकाल ली है और इस तरीके से निकाल ली है कि वो जो 3 balls है वो same color की नहीं होनी चाहिए should not be the same color ठीक है? ये same color की नहीं होने चाहिए अब ये वाला question आपके लिए homework होगा इस वाले question का जो answer है वो मैं आपको नए वाले वीडियो में बताऊँगा आरी बात पकड़ में तो इस वाले वीडियो में आपको शुरू के 4 questions में सिर्फ जो चाहिए बटा सब कुछ ही apply करना सिखा है जो की super basic था नेक्स्ट वाले वीडियो में थोड़े advance level की question लोगा एकदम जटके से advance level नहीं लेता हूँ धीरे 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 धीर आपको उपर लेकर जाएंगे अभी आप basic level देखरों फिर धीरे धीरे आपको जैसे मैंने करें देखरों आपको जाएंगे मैंने